किसी को मैसेज कर देते हैं मार्कर्स के लिए। क्या हाल है जी, ठीक तो नहीं? आ गए आप? बैठे बैठे तशरीफ रखें, आगे तशरीफ ले आए। नहीं उधर ही बैठना। सही कॉन्सेप्ट यूं उड़ के उधर आता है। बैठ जाओ, चलो बैठना है तो बैठ जाओ। ओके, याद करके आए क्यों? चलें, संडे आ गया, कल आ गया मौका आपके पास, तो आपकी क्लास तो ऑफ है। इंट्रो वाले बेटा फर्स्ट रो में आ जाएं, फर्स्ट रो में थोड़ा साथ हो जाएं। फर्स्ट रो में, फर्स्ट रो में, फर्स्ट रो में, फर्स्ट रो में। ये कोना नहीं यूज होगा, ठीक है? फर्स्ट रो थोड़ा सा नहीं याद किया है ये कितने बच्चों ने याद किया, कोशिश की याद करने की चीजें? पता है कैसे याद करनी है? मैं बताता हूं, चलें फिर सुने, मैं बताता हूं कैसे याद करनी है चीजें, कैसे याद करनी है सारा स्टैंडर्ड। अब ये क्वेश्चंस करेंगे ना, कुछ क्वेश्चन में प्रॉब्लम आएगी, कुछ में नहीं आएगी, कुछ सीख सूख के आएंगे, कुछ थोड़ा सा। मेरा एक मशवरा है, जो होमवर्क लिखा हुआ है, काफी सारे क्वेश्चंस हैं, इन सबको पता है कैसे ट्राई करना है? ईमानदारी से अपनी तरफ से ऑल फॉल लिख देना है, ठीक है? उसके बाद अपनी सी, अपने सी कोशिश करके फिर आपने सोल्यूशन देखना है, कहना अच्छा हम तो ये सोच रहे थे, ये हो गया। फिर मंडे से इंशाल्लाह पूरा मंडे हाफ लेक्चर में ये क्वेश्चंस और इस तरह की प्रैक्टिस को डिस्कस करूंगा, और बाकी हाफ लेक्चर में कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट वाला पोर्शन मैंने छोड़ा है वो पढ़ा दूंगा। तो फिर ट्यूसडे से इंशाल्लाह हम फिफ्टी फिफ्टी मतलब थर्टी सेवेंटी लेक्चर कर लेंगे, थर्टी परसेंट को लेकर चलेंगे टिल एंड, जब तक हमारा सिलेबस खत्म, जब तक आप मेरे साथ रहेंगे ना, हम रेवेन्यू को हर रोज पच्चीस तीस मिनट, पच्चीस तीस मिनट, पच्चीस तीस मिनट दिया करेंगे। इससे इंशाल्लाह बहुत फायदा होगा। मैं एग्जाम्पल्स जो स्टैंडर्ड की हैं उनके भी क्वेश्चंस बना बना के आपके साथ डिस्कस करता रहूँगा। हम जो है वो, अ, सिनेरियोज को भी डिस्कस किया करेंगे, एग्जाम्पल्स को न्यूमेरिकली बना के एंट्रीज भी डिस्कस किया करेंगे। ज़्यादा स्ट्रेच मिल जाएगा हमें, ठीक है। उससे फ़ायदा ये होगा कि जो रेवेन्यू आज से पहले हम सात आठ नौ लेक्चर्स में किया करते थे, समझें वो सात आठ नौ भी लग रहे हैं और ऊपर पाँच छः सात लेक्चर्स समझें और बन गए, ठीक है। तो पानी पड़ा हुआ है। अच्छा जी, तो कैसे याद करना है स्टैंडर्ड, अब ये सुन लें। स्टैंडर्ड ने कहा पांच स्टेप्स से रेवेन्यू गुजार के रिकॉर्ड करना है। आइडेंटिफाई द कॉन्ट्रैक्ट, जज़ाकल्लाह, बस ये मुझे दे दें, जज़ाकल्लाह भाई। Identify the contract with the customer, identify separate obligations of the seller, determine the transaction price, allocate the transaction price, record the revenue when PO is satisfied.
फिर कॉन्ट्रैक्ट की बारी आई तो उसने कहा पांच चीजें हो छठी ना हो। Both parties have approved the contract. Seller has identified both parties rights. Seller has identified payment term. Seller has probability that he will receive the consideration and contract has commercial substance. ये पांच होने चाहिए। Plus contract does not contain any condition which states that one can terminate without compensating the other. फिर कॉन्ट्रैक्ट ना हो तो रेवेन्यू रिकॉर्ड नहीं होता, लेकिन दो exceptions. Number one, fully executed contract. ये आपको याद करवाने के लिए फुली एग्जीक्यूटेड का लफ्ज लिखा था, स्टैंडर्ड ने तो नहीं लिखा हुआ था, ठीक है, आपको याद करने के लिए लिख दिया कि satisfies the PO, customer pays substantial amount which is non refundable, तो जिस दिन नॉन रिफंडेबल रिसीट हो रेवेन्यू रिकॉर्ड करो। सेकंड, ये थोड़ा बंद हो रहा है बीच में बीच जी। <clears throat> सेकंड, नॉन रिफंडेबल एडवांस ले रखा था और कॉन्ट्रैक्ट ही टर्मिनेट हो गया, तो टर्मिनेशन के दिन रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लो वो नॉन रिफंडेबल एडवांस की अमाउंट। फिर दो या दो से ज्यादा नजर आने वाले कॉन्ट्रैक्ट्स को तीन सूरतों में कंबाइन कर दिया जाता है। When contracts are entered into as a package for a single commercial objective, when contracts are a single performance obligation, when payment of one depends on delivery of other. Modification को कब नया कॉन्ट्रैक्ट समझेंगे? जब दो सवालों का जवाब यस आ जाए। नंबर वन, ये दो चीजें यस हो जाएं तो फिर जज़ाकल्लाह भाई, ये जो ये दो चीजें अगर यस हो जाएं तो इसका मतलब मॉडिफिकेशन को नया कॉन्ट्रैक्ट तसव्वुर करके उसको अलग से अकाउंट फॉर करना है। ठीक हो गया, बात खत्म हो गई कॉन्ट्रैक्ट की। आइडेंटिफाई सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशंस, भाई दो सवाल करने हैं। गुड सर्विसेज आर डिस्टिंक्ट, ये शर्त भी जरूरी है, और separately, separately identifiable from the contract, ये दोनों शर्तें पूरी हैं तो गुड सर्विसेज जितनी नजर आ रही हैं डिस्टिंक्ट वो सब अलग अलग पीओज हैं। Then determine the transaction price, क्या करें जी, कुछ फैक्टर्स को ध्यान में रख लें। नंबर वन, बोला करें साथ साथ जेर लब, ठीक है, variable consideration, discount, incentive, penalties, any constraint on variable consideration, time value of money, non-cash consideration, consideration payable by seller to customer. पर्चे में पूछे तो यही लिखना है, बाकी चीजें बैक ऑफ द माइंड चल रही हैं कि टाइम वैल्यू ऑफ मनी का मतलब क्या है। अगर लेंथी पीरियड है क्रेडिट का तो प्रेजेंट वैल्यू निकालो, इसमें गुड्स का रेवेन्यू और लेट पेमेंट पे इंटरेस्ट की इनकम दोनों छुपे पड़े हैं। टाइम वैल्यू ऑफ मनी के पीछे अब माइंड में चल रहा है, पेपर में थ्योरेटिकली पूछे तो यही न्यूमेरिकली हमने कर लिया था। नॉन कैश कंसीडरेशन पेपर में इतना ही लिखना है, बैक ऑफ द माइंड क्या चल रहा है उसको रिकॉर्ड करेंगे फेयर वैल्यू पे।
पेपर में यही लिखना है, consideration payable by seller to customer. Back of the mind क्या चल रहा है, अगर ऐसी कोई चीज होगी तो ट्रांजैक्शन प्राइस में से माइनस कर लेंगे। फिर एक बात हमने एग्जांपल से समझी थी कि जो मर्जी से छोड़े लाइक ट्रेड डिस्काउंट, उसको ट्रांजैक्शन प्राइस में से माइनस करना है, और जो क्रेडिट रिस्क है कस्टमर का, इवन मैंने कहा था डिस्काउंट अलाउड भी मजबूरी में ही दिया जाता है, पैसे आ नहीं रहे तो डिस्काउंट अलाउड, कैश वाला, कैश वाला, ठीक है ना, उसकी एंट्री भी कैश, कैश डिस्काउंट की एंट्री क्या होती है, discount allowed expense debit debtor credit. तो जो मर्जी से दिया था वो ट्रेड डिस्काउंट ही था, बाद में बैड डेट हुआ तो भी ट्रांजैक्शन प्राइस को नहीं छेड़ा, कैश या सेटलमेंट डिस्काउंट दिया तब भी हमने ट्रांजैक्शन प्राइस को नहीं छेड़ा था। उसकी वजह क्या है ट्रांजैक्शन प्राइस को ना छेड़ने की, भाई वो पैसे नहीं दे रहा था, पैसे जरूरत है, हमने कहा यार पाँच घट दे दी, पचानवे सौ देने ने चल पचानवे दे दी, बात समझ आ रही है ना, वो भी हमने अजराए मजबूरी उसको डिस्काउंट अलाउ किया होता है। बहरहाल चार स्टेप्स हो गए, पानी पी लूं अब मैं। <clears throat> उसके बाद record the revenue when PO is satisfied. Board के इस तरफ हमने लिख लिया था शॉर्ट करके, revenue is recorded when PO is satisfied और PO is satisfied when control is transfer. फिर कंट्रोल के बारे में क्या कहा था कि a person is said to have the control of any good or service if he is the one who can get benefit from that good or service and he is the one who can stop others from taking benefit from those goods or service. अब कंट्रोल मतलब डिसाइडिंग फैक्टर तो रेवेन्यू रिकॉर्ड करने का कंट्रोल हुआ, तो फिर स्टैंडर्ड ने कंट्रोल ट्रांसफर होने के कुछ इंडिकेटर्स बताए कि जब ये कुछ काम हो तो नॉर्मल, नॉर्मल सिनेरियो क्या है, ये कंट्रोल ट्रांसफर होने की निशानी है, मतलब रेवेन्यू रिकॉर्ड करने की निशानी है। Number one, seller has right to receive the payment. नजर आए तो सेलर साहब रिकॉर्ड कर लो रेवेन्यू, आपको ये हक तभी पहुंचा है जब कंट्रोल ट्रांसफर हुआ, ठीक है। तो seller has right to receive payment, customer has risks and rewards, record revenue. Customer has accepted the goods, seller record the revenue. Customer has legal title, seller record the revenue, except sale on installment base, जिसमें लीगल टाइटल नहीं है स्टिल कंट्रोल ट्रांसफर हो गया तो रेवेन्यू रिकॉर्ड हो जाएगा, ठीक है। और लास्ट क्या था, कस्टमर हैज फिजिकल पोजेशन, तो सेलर फिजिकल पोजेशन गया तो रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लो, except bill and hold arrangement. Possession नहीं गया स्टिल रेवेन्यू रिकॉर्ड करो। सेल ऑन रिटर्न बेसिस गया पोजेशन, रेवेन्यू रिकॉर्ड मत करो, ठीक हो गया। अच्छा, यहां तक बात हमने कर ली थी और ऐसे ही आपने स्टैंडर्ड को याद रखना है। अब मैंने पांच सात मिनट के अंदर आपको सारा स्टैंडर्ड सुनाया है, आपने भी ऐसे ही याद रखना है। लफ्ज ब लफ्ज कौन कह रहा है, वहां से जाके चीजें, ये लफ्ज ब लफ्ज ही तो याद है हमें, पॉइंट्स पता है, बस उनको लिख लेते हैं, ठीक है। तो जो मोटे मोटे पॉइंट्स हैं वो वैसे ही हमें याद है, ठीक है। बस ऐसे ही टिप्स के ऊपर सारा स्टैंडर्ड आपके एक मुट्ठी के अंदर होना चाहिए सारा स्टैंडर्ड, ठीक है। बस ये पाँच सात दस मिनट में आप किसी भी साथ वाले दोस्त को बैठ के सुना दें ये सारा स्टैंडर्ड। उसके बाद फिर हम अब प्रैक्टिस कल से मतलब मंडे से शुरू कर देंगे और वो चलती रहेगी, जिसमें सिनेरियो सामने आया करेंगे, उन्हें जज किया करेंगे। इसी वो एक हमने चीजों को इकट्ठा कर लिया ना, ठीक है, चीजों को समराइज करके अपने पास रख लिया। अब जब सिचुएशन सामने आएगी तो वो मुट्ठी खोल के देखेंगे, अच्छा हाँ ये इधर, तो फिर थोड़ी सी बात जनरल एंट्रीज कर रहे हैं, एग्जाम्पल्स देख रहे हैं, स्पेसिफिक एग्जाम्पल्स स्टैंडर्ड की हैं, तो वो इंशाल्लाह उसमें फिर बेहतरी आती जाएगी। लेकिन ये स्टैंडर्ड याद ऐसे ही रखना है जैसे आपको मैंने सुनाया है, ठीक है। अब हम पहुंचे थे, कंट्रोल ट्रांसफर हो गया तो रिकॉर्ड कर लो रेवेन्यू। अब रेवेन्यू कुछ चीजों का, नॉर्मली गुड्स का रेवेन्यू तो पॉइंट ऑफ टाइम में रिकॉर्ड हो जाता है किसी एक लम्हे में, लेकिन कभी-कभी गुड्स का और नॉर्मली सर्विसेज का रेवेन्यू होता है रिकॉर्ड ओवर टाइम। अब अगर ओवर टाइम रेवेन्यू रिकॉर्ड होता है तो कोई ना कोई मेथड तो होगा जिसकी बेस के ऊपर रेवेन्यू रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए स्टैंडर्ड ने कुछ मेथड्स बताए जो कि इस स्टैंडर्ड का सबसे आसान कॉन्सेप्ट है मेरे हिसाब से। उसकी वजह पता है क्या है? उसकी वजह यह है, नाम शाम मुख्तलिफ कर लिए इन्होंने, लेकिन साइंस क्या होगी, दो बेसिस गिवन होंगी। रेवेन्यू रिकॉर्ड करना है, प्लीज प्लीज रेवेन्यू रिकॉर्ड करना है जी, दो बेसिस गिवन होंगी जी। टोटल कॉस्ट जो इस कॉन्ट्रैक्ट में हमने इनकर करनी थी और आज तक इतनी हो गई, दो बेसिस। टोटल आवर्स हमारे लगने थे इस कॉन्ट्रैक्ट पे, आज तक इतने लग गए। टोटल मशीन आवर्स इतने लगने थे, आज तक इतने लग गए। टोटल इतने मकान बनाने थे, आज तक इतने बन गए। टोटल इतनी ईंटें लगनी थी, आज तक इतनी लग गई। टोटल इतने महीने काम करना था, आज तक इतने महीने कर लिया। यानी जो मर्जी मेथड है उसमें दो बेसिस गिवन होंगी, टोटल और आज तक, तो आप उस बेस के ऊपर रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लोगे। एग्जाम्पल देता हूं आपको आपकी उसी फीस से कि जो बीस हजार रुपए आपने फीस जमा करवाई राइज में, ठीक है जी। अब अज्यूमिंग चार मंथ का आपका ये है बैच, ठीक है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी, that's it, पूरे चार महीने अज्यूमिंग, ठीक है। चार महीने सर्विसेज देने के अगेंस्ट राइज वालों ने आपसे बीस हजार रुपए ले रखे हैं। अब राइज वालों का ईयर एंड आ गया इकतीस दिसंबर उन्नीस, टोटल मंथ्स सर्विस देनी है कितने? चार। कितने मंथ्स सर्विस दे चुके? तीन। केड़ा दो वाला है जी? अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। टोटल देनी कितनी थी? चार महीने की सर्विस। कितनी महीने की सर्विस दे ली? तीन महीने की। तो आपने कहा राइज वालों को आप तीन बटा चार कर दें इसको, क्या आंसर आता है? पंद्रह हजार का रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लें, पांच हजार का अभी रिकॉर्ड नहीं कर सकते। ये आप पे लायबिलिटी है, एडवांस इनकम है। पहले दिन सारी लायबिलिटी थी, तीन महीने के बाद पंद्रह हजार आपने कमा लिया है, कमा लिया है नहीं, कमा लिया है और पांच हजार अभी कमाना है। बेसिस, ठीक है। ये कौन सी बेसिस आ गई? ये टाइम बेसिस आ गई। Time, total time and time passed, ठीक है। तो एक कोर्स कवरेज भी हो सकती है, course coverage, work completion standard ने इसको नाम दिया हुआ है, मैंने एग्जांपल दे दिया आपको कोर्स कवरेज। भाई ये तो अकाउंटेंट जो बैठा हुआ था राइज का, ठीक है, वो भी ये काम कर सकता था। उसने कहा जी चार महीने का बैच है, तो चार महीने के बैच में से तीन महीने गुजर गए हैं, तो इतना रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लो, ठीक है। लेकिन अब ये मर्जी होगी, सवाल में जैसा डाटा होगा वही बेसिस होगी ना, ये मर्जी होगी ऑर्गेनाइजेशन की। तो ऑर्गेनाइजेशन ने डिसाइड किया, राइज वालों ने डिसाइड किया नहीं ये सही बेसिस नहीं है, ठीक है। आमतौर पे पहले तीन महीने में फिफ्टी परसेंट कोर्स कवर होता है और आखिरी एक महीने में उस्ताद बाकी का फिफ्टी परसेंट कोर्स कवर कर देते होते हैं। तो ज्यादा बेटर तो फिर ये हुआ ना, सर्विस देने के हिसाब से अगर देखा जाए तो, ठीक है। तो वर्क कंप्लीशन ऐसे हमारे साथ नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसी कोई बात नहीं है। हम इकतीस दिसंबर इत्तेफाक से वो असेसमेंट के लिए कट ऑफ लगाया गया था, तो सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव परसेंट सिलेबस हमारा कवर था। वैसे कह रहा हूं कि एक बेसिस तो ये भी है। अब कोर्स कवरेज यानी वर्क कंप्लीशन, अब ये क्या होगा, total course to be covered सौ था। अब इन्होंने हमसे आगे पूछा, जैसे ठेकेदार ने अगर, कॉन्ट्रैक्टर ने अगर ये देखना होगा रेवेन्यू रिकॉर्ड करना है on the basis of work completed, तो अपने इंजीनियर से पूछेगा कि भाई कितना काम कवर हो गया, कितना काम कंप्लीट हो गया, तो वो देख के बताएगा जी इतने परसेंट। ऐसे ही अगर कोर्स कवरेज की बेस पे इन्होंने रेवेन्यू रिकॉर्ड करना है तो राइज वाले उस्तादों से आगे पूछेंगे कि जी कितना कोर्स कवर हो गया, तो हम में से हम लोगों ने कहा जी तकरीबन जो है ना वो सत्तर फीसद कवरेज हो चुकी है इन तीन महीनों में टिल इकतीस दिसंबर। कितना बनता है? तो चौदह हजार रेवेन्यू रिकॉर्ड होगा। ये भी एक बेसिस हो सकती है, ठीक है। एक बेसिस और भी हो सकती हैं, लेबर और स्टैंडर्ड नाम दिया लेबर और या मशीन और, हम क्या लेते हैं टीचिंग और अपनी ही एग्जाम्पल में।
हमसे स्टार्ट पे पूछा राइज वालों ने कि आपको ये far 1, हमसे पूछा गया far 1 पढ़ाने के लिए कितने आवर्स रिक्वायर्ड हैं। मैंने कहा जी डेढ़ सौ आवर्स रिक्वायर्ड हैं, फॉर एग्जाम्पल डेढ़ सौ आवर्स रिक्वायर्ड हैं, तो इसलिए एक सौ बीस दिनों में तकरीबन एक सौ पंद्रह दिन, डेढ़ डेढ़ घंटे का लेक्चर होता है ना, ठीक है। अज्यूमिंग, प्लस माइनस की बात नहीं कर रहा, अज्यूमिंग डेढ़ सौ, जरा राउंड कर रहा हूँ फिगर, डेढ़ सौ आवर्स रिक्वायर्ड है, ठीक है जी। अब इकतीस नंबर पे पहुंचे तो उन्होंने हमसे पूछा कितने आवर्स लगा चुके, मैंने कहा जी वही एक सौ दस आवर्स लगा लिए हैं, अब जनवरी के महीने में चालीस घंटे लगाने हैं तो जाहिर है एक्स्ट्रा क्लासेस जरा पढ़ानी पड़ेंगी, ठीक है, पढ़ा रहे होते हैं एक्स्ट्रा क्लासेस, ठीक है। तो आवर्स की बेस पे रेवेन्यू रिकॉर्ड होने लगा है। अकाउंटेंट को कहा जाएगा देखो, अकाउंटेंट को कहा, हमने अकाउंटेंट को कहना है जल्दी उधर हो जाओ, आगे बैठ जाते यार, इधर बैठ जा भाई साहब, इधर बैठ जाते हैं, खाली था पड़ी थी जे, खाली जे पड़ी थी क्या भाई, हाँ ओके। अकाउंटेंट को कहा जाएगा देखो इन्होंने ये बीस हजार जो हमने लिया है ये हमने इन बच्चों से डेढ़ सौ घंटे far 1 पढ़ाने के एवज लिया है, तो डेढ़ सौ घंटे टोटल एक सौ दस पढ़ा चुके, तो एक सौ दस बटा डेढ़ सौ, आंसर बताओ डबल सिक्स सेवन, ये भी एक बेसिस हो सकती है। तो कहने का मतलब ये है कि आपको दो, दो बेसिस हमेशा, दो चीजें हमेशा गिवन होंगी, ठीक है, total months against month passed, total work against, वो तो मतलब सौ में से सत्तर फीसद तो ऐसी फीसद आ गया ना, ठीक है, total hours required against hours already worked, ठीक है। ऐसे ही, ऐसे ही थोड़ी सी बात अब और तरफ ले जाते हैं जो उसने नाम दिए हुए हैं। ऐसे ही एक बंदा है जो मकान बना के बेचेगा, ठीक है, वो मकान बना रहा है तो उसने कहा कि जी मैंने इसका रेवेन्यू ना ओवर टाइम रिकॉर्ड करना है, ठीक है जी। मैंने कहा ठीक है, तुम्हारी टोटल रेवेन्यू कितना बनना है तुम्हारा? मैंने कहा जी कोई, अ, नब्बे लाख रुपया मैंने ले लेना है, जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा प्रोजेक्ट तो नब्बे लाख मैंने उससे लेना है रेवेन्यू को अपने कस्टमर से। ने कहा अच्छा तो तुम्हारी टोटल कॉस्ट इस पे कितनी आनी है? ने कहा जी सत्तर लाख में मैं ये बना लूंगा, बीस लाख का प्रॉफिट मैंने रखा हुआ है, मैंने अपनी मेहनत जो की है, तो सत्तर लाख में मैं ये, अ, बिल्डिंग बनाऊंगा, उसको नब्बे लाख में बेच दूंगा, ठीक है। अब नब्बे लाख का रेवेन्यू रिकॉर्ड करना है उसने, और रिकॉर्ड करना है ईयर एंड पे, उसका ईयर एंड हो गया मिसाल के तौर पे। अब किस बेस पे, स्टैंडर्ड दो बेसिस उस वक्त सवाल में आपको आ गई कौन सी, total cost to be incurred सत्तर लाख, और पूछा जाएगा कितनी कॉस्ट इनकर हो गई, अ, जी तकरीबन कोई पचपन लाख हो गई है इनकर। अब ये क्या है, Cost incurred till date. Rise वाले भी ये कोई आ, निकाल सकते हैं, इसका जो है वो आ, कोई इसका रिलेशनशिप निकाल सकते हैं कि जी एक बच्चे को लेट से जो बीस हजार रुपये रेवेन्यू लिया जा रहा है, लेट से उस एक बच्चे के ऊपर पंद्रह हजार की कॉस्ट खर्च होती है लेट से, ठीक है, तो वो पंद्रह हजार की कॉस्ट तो आप कहेंगे कितनी इनकर हो चुकी, लेट से दस हजार हो चुकी, तो इस बीस हजार को कैसे बांटेंगे, बीस हजार इंटू दस बटा पंद्रह। ऐसे ही ये कॉन्ट्रैक्टर नब्बे लाख का, नाइन्टी मिलियन का, नाइन मिलियन का रेवेन्यू रिकॉर्ड करने लगा था। हमने कहा जी कॉस्ट की बेस पे कर दो। उसने कहा कैसे? हमने कहा total cost to be incurred कितनी है? हमने कहा सेवन मिलियन। कितनी कर चुके हो टिल डेट? Five point five million. Five point five divided by seven, तो आंसर क्या आ गया? Seven point zero seven million. तो इस स्टैंडर्ड का सबसे आसान, सबसे आसान कॉन्सेप्ट है ये, सबसे आसान कॉन्सेप्ट है ये। दो बेसिस दी होंगी, आपने उस बेस पे रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लेना है, ठीक है। तो पहले तो मैं वो नाम पढ़ा रहा हूं आपको, ठीक है, उसके बाद फिर और इनपुट आउटपुट का मतलब भी समझा दूंगा। जरा आ जाइए अपने नोट्स पे। तो नहीं, नोट्स को क्या हो गया, मेरे नोट्स को क्या हो गया, आपके नोट्स को मसला नहीं है। Okay, here we go. Recording revenue at a point in time और ओवर टाइम। जी ये पढ़ के आए दो चार लाइन ने एग्जांपल्स ओवर टाइम। मैं जरा मेथड्स पे डायरेक्ट आना चाह रहा हूं। कितने बच्चे पढ़ के आए? अल्लाह ने तौफीक दी पांच सात को पास होने की। पास कहा है आप लोगों को, आप सबसे नालायक जा रहे हैं इस वक्त, सारे बैचेस पढ़ पढ़ के आ रहे हैं, आप लोगों ने नहीं होना पास, आप लोगों ने नहीं होना पास इस दफा में, पास नहीं होना चाह रहे। चलें, जिन्होंने पढ़ा उनको वो ऊपर वाली लाइनों में कोई मसला आया है? हाँ जी, क्या मसला आया? सारा ही नहीं समझ आया। चलें चलें, आज की डिस्कशन के बाद दोबारा पढ़िएगा, बाकी डिस्कशन मुझे करने दें। मैंने आपको बात की थोड़ी बहुत कि इन टाइम रेवेन्यू हो सकता है, ओवर टाइम गुड्स का भी ओवर टाइम जा सकता है। अंजुम रायर्स वाली एग्जांपल ज़हन में लाओ, ठीक है। ओवर टाइम रेवेन्यू रिकॉर्ड करना हो तो कुछ मेथड्स स्टैंडर्ड ने बताए। वो मेथड कौन से हैं? वो कहता है सबसे पहला method survey of performance completed to date. ये देखो, Survey of performance completed to date. अब कॉन्ट्रैक्टर ने सर्वे किया, इतनी बिल्डिंग बन गई, उस्ताद ने सर्वे किया, इतना कोर्स कंप्लीट हो गया, ठीक है, बेसिस, ठीक है। नेक्स्ट है units produced as a percentage of total units to be produced, unit delivered as a percentage of total units to be delivered. Very simple, very simple. Teaching hours तो चलो बाद में करते हैं, वो जरा आगे वाले मेथड्स में है, ठीक है। कॉस्ट भी आगे पड़ा हुआ है। ये बहुत सिंपल सी बात है जी। हमने दस हजार यूनिट्स डिलीवर करने हैं, साथ साथ रेवेन्यू भी रिकॉर्ड करना होता है, ठीक है। दस हजार यूनिट्स डिलीवर करने हैं टोटल, आज तक सात हजार कर लिए। इस कॉन्ट्रैक्ट का रेवेन्यू कितना है जी? दस लाख रुपए रेवेन्यू आना है। कितना रिकॉर्ड कर लो? सात लाख रिकॉर्ड कर लो। Total units to be delivered versus units delivered till date, total units to be produced versus units produced till date. सवाल में बेसिस दी होंगी दो, बस उनकी बेस पे रेवेन्यू रिकॉर्ड करना है। लास्ट क्या है? ये कॉन्ट्रैक्ट माइलस्टोन्स अचीव्ड। मिसाल के तौर पे दस घर बना के देने थे, छह घर बना के दे दिए। रेवेन्यू था दस करोड़, एक करोड़ का एक घर, दस, दस घर बना के देने थे हमने, छह घर बना के दे दिए। कितना रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लो? छह करोड़। माइलस्टोन्स, माइलस्टोन्स अचीव, ठीक है जी। आगे बढ़ो, ये तो सबसे ही आसान है। इनपुट मेथड्स की हेडिंग को छोड़ो, बताता हूं वो क्या मतलब है। मेथड तो पढ़ो। Cost incurred as a percentage of total cost incurred. Labour hours, अगला क्या लिखा हुआ है? Labour hours used as a percentage of labour hours to be used, ठीक है। Machine hours used as a percentage of machine hours to be used. यानी कि कोई सी तो वो आपने नहीं बैठ के सोचना कि क्या बेसिस है, सवाल आपको खुद बेसिस दे देगा। वो दो बेसिस होंगी, उनमें से आपने रेवेन्यू को वो टोटल और till date, total till date, आपने उन दो बेसिस को यूज करके रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लेने। ठीक हो गया। अब ये इनपुट, ये समझ आई है बात की? अभी एग्जांपल्स करते हैं आगे, ठीक है। बल्कि इनपुट आउटपुट बाद में पढ़ते हैं, पहले एग्जांपल्स पे आए। और एग्जांपल में भी एग्जांपल वन होमवर्क है, टू अच्छी है, मैं करवाता हूँ। एग्जांपल वन होमवर्क करें, एग्जांपल टू पे आए। S limited, S limited signed a contract. Solution छोड़ छुपा लेंगे आप और कैलकुलेटर आपके हाथ में होगा, हम बात करते जाएंगे, आप रेवेन्यू कैलकुलेट करते जाएंगे, ठीक है। रिक्वायरमेंट है how much revenue should be recorded, और तीन बुलेट्स का मतलब तीन इंडिपेंडेंट सिनेरियोज हैं, ओके। तो वन बाय वन जो सिनेरियो पढ़ेंगे, मैं आपसे सवाल करूंगा, आ, मैं आपसे सवाल करूंगा how much revenue should be recorded, फिर दूसरा बुलेट पढ़ूंगा, मैं कहूंगा हाउ मच रेवेन्यू, तो आप मुझे बताते जाएंगे, ठीक है। सवाल पढ़ना शुरू करते हैं। S limited signed an agreement, question सामने आ जाए ना तो बात ज्यादा अच्छी समझ आ जाती है। जो सारी बात की है, क्वेश्चन कैसे आएगा वो तो सामने हो। तो तीन ऑप्शन, तीन इस तरह की तीन सिचुएशंस अलग अलग हैं। S limited signed an agreement whereby it is to scrap and replaster 50 buildings. 50 buildings उन्होंने कहा जी प्लस्तर पुराना खराब हो गया है, उन्होंने उन्होंने डाह के ਨਵਾਂ प्लस्तर कर दो, ठीक है। तो मिस्त्रियों की जबान में बात करेंगे ना, ठीक है। S Limited sign an agreement whereby it is to scrap and replaster 50 buildings. The total contract price is 80,000. Total contract price is, क्या है ये, क्या है ये टोटल कॉस्ट कहने वाले अली शर्म करो। टोटल कॉन्ट्रैक्ट प्राइस इज 80,000। ये ट्रांजैक्शन प्राइस है, ये ट्रांजैक्शन प्राइस है बेटा, ये एक प्राइस है जो हमने उन बिल्डिंग्स की मांगनी है। तो ये रेवेन्यू है जिसको रिकॉर्ड करना है। सारा कब रिकॉर्ड कर सकते हैं, अगर सारा काम एक ही दफा नहीं हो रहा तो इसको ओवर टाइम रिकॉर्ड करना पड़ेगा। अब इस 80,000 के रिकॉर्डिंग की आगे कुछ ऑप्शंस होंगी हमारे पास। ओके, आगे कहता है एक्सपेक्टेड कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट इज, हाँ ये पढ़िए कॉस्ट, मटेरियल लेबर ओवरहेड कितना लगेगा हमारा, पचास, पचास हजार हमारा खर्चा आएगा, 80,000 हमें इनकम होनी है, 30,000 हमने उसमें प्रॉफिट, अरे प्रॉफिट है तो कर रहे हैं, अल्लाह वास्ते थोड़ा ही करके देना काम, ठीक है। तो वैसे तो ऐसे एक बात ज़हन में आ गई, चलें तो थोड़ी सी कर देता हूँ, थोड़ी सी कर देता हूँ, थोड़ी सी, हाँ थोड़ी सी बात करूंगा। वो एक बुजुर्ग हमारे एक गुजरे इंडिया से आया करते थे, मौलाना उमर पालनपुरी साहब रहमतुल्लाह अलैह, तो वो ये फरमाया करते थे कि देखो रिज़्क तो नसीब का मिलना ही मिलना है, लेकिन अपनी नीयतों को तो बदल लो, खिदमत का जज्बा तो ले आओ, मुकद्दर का रिज़्क तो मिल जाना है, पर नीयत क्या करो कि मैं जो है वो खिदमत करना चाह रहा हूँ। जैसे ये प्लस्तर वाले को मिलेगा तो 80,000 ही, तो मैं बात असल में और तरफ निकल गई। तो नीयतों का बड़ा असर होता है, अपनी नीयतों को ठीक रखें, अच्छा रखें, नीयत अमल से बढ़ जाती है मोमिन की। इंशाल्लाह सही नीयत रखेंगे, अल्लाह पाक जो है वो उस पर आपको अजर भी देते रहेंगे। तो नीत ते नीतां सही कर लो, ठीक है, बदनीते ना बनो। ओके, वापस आए, वापस आए, कहाँ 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 चले गए हम। 80,000 ट्रांजैक्शन प्राइस है, 50,000 कॉस्ट है। The following details are available as at 31 दिसंबर 2003। अब ये तीनों बुलेट्स इंडिपेंडेंट हैं, नहीं लगा, नहीं भी लगे तो मैं कह रहा हूं ना इंडिपेंडेंट है, इसलिए आपने इंडिपेंडेंटली सोचना है, ठीक है। Okay, number 1, according to surveyor, according to surveyor, surveyor भेजा हमने, रेवेन्यू रिकॉर्ड करना था, ईयर एंड आ गया होगा ना, 31 दिसंबर ईयर एंड आ गया हमारा, काम अभी चल रहा है, हमने सर्वेयर को भेजा, जाना यार जरा देख के आना कितना काम हो गया है ताकि हम रेवेन्यू रिकॉर्ड करें। वो गया, वो जाके कह-, देखा उसने, according to surveyor 60,000 of the work had been done. 60,000 of the, 60,000 of the work, 60,000 का काम, साठ हजार का काम। आप कॉस्ट नहीं, कॉस्ट तो वैसे ही पचास थी, पहली बात। दूसरी बात, अगली बात इसको ज्यादा क्लियर कर देगी कि साठ हजार का काम हमने कर लिया है एंड मे बी इनवॉइस्ड। भाई बिल किसका बना के भेजते हो? सेलिंग प्राइस का है। तो सेलिंग प्राइस वो कह रहा है कि इनवॉइस, सर्वेयर ने कहा जी वो जी अस्सी हजार का कॉन्ट्रैक्ट, सर्वेयर ने कहा जी साठ हजार का कम हो गया, बिल बना के भेज दो कस्टमर नू। तो ये क्या है? ये ये है survey of work perform, course coverage. ठीक है, ये हमारे सामने एग्जांपल आ गई। रेवेन्यू कितना रिकॉर्ड करोगे? और ये रेवेन्यू ही तो गिवन है। उसने क्या कहा है? अस्सी हजार का कॉन्ट्रैक्ट था, साठ हजार का काम कर लिया है, इसका बिल बना के भेजो, भेजो। रेवेन्यू रिकॉर्ड करोगे कितना? साठ हजार। ओके, नेक्स्ट सिनेरियो है जी, वर्क कंप्लीटेड की बेस पे, वर्क कंप्लीटेड की बेस पे इनवॉइस बनी, वर्क कंप्लीटेड की बेस पे है, तो invoice is not the base, base is work completed. सही है। देखो जैसे रिक्वायरमेंट में लिखा हुआ है उसने, how much revenue should be recorded, A scenario, surveys of work performed. कितना वर्क परफॉर्म्ड है जी? साठ हजार का। असल में उसे परसेंटेज नहीं दी ना, उसने टोटल अमाउंट की डायरेक्ट ही बता दी हमें। हमें आदत क्या थी, अस्सी हजार का लेट से अस्सी फीसद कितना बनता है, अस्सी हजार का अस्सी फीसद सिक्सटी फोर। चलो तकरीबन ये अगर वो देता है eighty percent work is complete, तो हम अस्सी हजार का एटी परसेंट करके सिक्सटी फोर की इनवॉइस बना के भेजते, लेकिन उसने ये बताने की बजाय डायरेक्ट क्या बता दिया, साठ हजार का। तो है वर्क परफॉर्मेंस की बेस पर ही। ठीक है, okay, second bullet, according to S Limited, 30 buildings have been scrapped and replastered. ये टाइम ले लो, ये टीचिंग आवर्स ले लो, ठीक है, कोई एक एग्जांपल ले लो। पचास बिल्डिंग्स रीप्लास्टर करनी थी, तीस कर चुके, कितना रेवेन्यू रिकॉर्ड करोगे? 48,000। बी रिक्वायरमेंट पढ़ो आके, सोल्यूशन तो छुपा हुआ है हमसे। How much revenue should be recorded for दो हज़ार तीन? Services already performed as a percentage of total services to be performed. ठीक है, फिर टीचिंग आवर्स की बेस पर ही है, मतलब जिस तरह हमने एग्जांपल ली थी, सिंपल निकाल लिया answer. Third bullet, cost of पैंतीस हजार have been incurred to date. हाँ जी, total cost to be incurred पचास, कॉस्ट इनकर्ड टिल डेट पैंतीस। ये है सारा कॉन्सेप्ट। फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है, अस्सी हजार को पैंतीस बटा पचास, यानी सवाल में आपको अगर वो रेवेन्यू ओवर टाइम करवाएगा तो दो बेसिस खुद बताएगा। सबसे सिंपल बेसिस जो हम देखते आए वो मंथ्स हैं, डेट गिवन होती है। अब कहता है जी एनुअल कॉन्ट्रैक्ट है, एनुअल कॉन्ट्रैक्ट बारह महीने का कॉन्ट्रैक्ट किस दिन हुआ? यकम जुलाई को हुआ। ईयर एंड क्या है? इकतीस दिसंबर है, तो कितने महीने गुजर गए? छह। टोटल कितने थे? बारह। तो हम ये छह बटा बारह कर तो रहे होते थे ओवर टाइम।
ठीक है, तो दो बेसिस गिवन होंगी, हमने उस बेस पे रेवेन्यू को एलोकेट कर लेना है। जाके सोल्यूशन पढ़ लीजिए अब। जी बेटा, वो मैंने आज नहीं समझाई, वैसे अगर आप कहते हैं तो मैं वो समझा देता हूँ। मैंने वो आज नहीं समझाई, मैंने उधार कर ली मंडे पे। एग्जाम्पल टू समझ नहीं आनी चाहिए थी, थ्री की ना समझ आने की वजह मुझे समझ नहीं आई, लेकिन चले मैं थ्री भी पढ़ा दूंगा, नो इशू। लेकिन मैं ना असल में आज कॉन्ट्रैक्ट एसेट की बात समझाकर एंट्रीज की तरफ ले गया ताकि ये होमवर्क दे सकूं, तो मैंने वो होमवर्क डिस्कस नहीं किया था। ठीक है जी, जो कल दिए हुए थे ना एग्जाम्पल, और मैंने ये कह दिया था आप उनको बच्चों को कि परवेज लिमिटेड वाली एग्जाम्पल हम इंशाल्लाह मंडे को डिस्कस कर लेंगे। कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट को भी मैंने स्किप किया आपके लिए, ठीक है। फिलहाल ये मेथड जब ख़त्म होते हैं तो आगे लर्निंग आउटकम सेवन शुरू हो रहा है, इसमें कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट की डिस्कशन है, मुश्किल नहीं है, हाफ लेक्चर मुझे चाहिए ये आपको समझाने के लिए, और इसकी इम्पेयरमेंट वगैरह की बात है। ये चार पांच सफ़े हैं, ये मैंने मंडे को हाफ लेक्चर में यही करना है। फिलहाल मैंने जंप किया था लर्निंग आउटकम एट की तरफ, और लर्निंग आउटकम एट में प्रेजेंटेशन की बात करता है, यानी हम डेबिट साइड की थोड़ी सी बात कर लेंगे ताकि हम जर्नल एंट्रीज करने के काबिल हो जाएं I F R S पंद्रह की, इसलिए मैं जंप कर गया था कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट से। ठीक है, तो वो इंशाल्लाह मंडे को पढ़ेंगे। अब प्रेजेंटेशन के बारे में लर्निंग आउटकम एट क्या है, प्रेजेंटेशन के बारे में क्या बातें करता है, ये आप पहले मेरी इस एग्जांपल समझें, फिर वहां से पढ़ लेते हैं। एग्जाम्पल आपके सामने ये लिखी हुई है, ये एक ही ट्रांजैक्शन है, ठीक है ना, ये एक ही ट्रांजैक्शन है, दो डेट्स हैं, ठीक है, एक सेलर है एक कस्टमर है। सेलर शॉपकीपर, जरा इधर देख लो, शॉपकीपर, किताबों पे अभी कुछ नहीं देखना, अभी किताबें बेशक बंद कर दो, ओपन करनी मैं वहां से पढ़ाऊंगा सारा आपको, ठीक है। शॉपकीपर सोल्ड कंप्यूटर फॉर डेढ़ सौ, शॉपकीपर सोल्ड कंप्यूटर फॉर डेढ़ सौ, कस्टमर will pay on इकतीस दिसंबर। क्या करें, इकतीस दिसंबर का वेट करें, इकतीस दिसंबर का वेट करें? हाँ, कि रेवेन्यू रिकॉर्ड करें? क्यों, क्यों करें? कंट्रोल ट्रांसफर हो गया, कस्टमर को सेल कर दिया कंप्यूटर, कंट्रोल ट्रांसफर, ठीक है, पोजेशन चला गया ना, सोल्ड पोजेशन चला गया, कंट्रोल ट्रांसफर तो पीओ सेटिस्फाइड, पीओ कंप्यूटर वाली ऑब्लिगेशन तो सेटिस्फाई कर दी है, तो रेवेन्यू ऑफ कंप्यूटर तो अब रिकॉर्ड करना बनता है, ये तो लाजमी करेंगे। रेवेन्यू ऑफ कॉम्प कितना? डेढ़ सौ। ओके, एंड पैसे आ गए नहीं, तो क्या कहेंगे? डेटर, डेटर, ठीक है, debtor debit, debtor debit, revenue from computer credit, ठीक हो गया। और यकम जून को उसी कस्टमर के साथ इसी सेलर ने एक और कॉन्ट्रैक्ट किया है। देखो, शॉपकीपर सोल्ड प्रिंटर फॉर सत्तर, कस्टमर का क्या है, आई विल पे ऑन इकतीस दिसंबर। तो क्या हुआ, यकम जून को ये डेट है, यकम मार्च को ये एंट्री की, यकम जून को क्या एंट्री करेंगे? वही एंट्री, डेटर डेबिट और रेवेन्यू या सेल, ये किसका जी? प्रिंटर का क्रेडिट सत्तर रुपए से, ठीक है जी, क्योंकि ऑब्लिगेशन जिस दिन सेटिस्फाई करनी है रेवेन्यू को तो उस दिन रिकॉर्ड कर लेने। ये इंट्रो वाला कॉन्सेप्ट था, बोलो। बस डेटर को इस स्टैंडर्ड ने रिसीवेबल कह दिया है, जो कि हमें पहले ही पता है डेटर और रिसीवेबल एक ही बात होती है, ठीक है, यानी रिसीवेबल डेबिट और रेवेन्यू क्रेडिट। और ये रिसीवेबल यानी डेटर, ये एसेट क्यों होता था, कुछ याद है? बचपन में बताया जाया करता था आपको, एसेट क्यों है, डेटर क्या है, क्यों एसेट है? राइट है, राइट है to receive cash in future. लेकिन एक चीज आज इजाफे के साथ, ये राइट है बगैर किसी कंडीशन के। सेलर ने कोई शर्त नहीं, ये सॉरी कस्टमर ने कोई शर्त नहीं लगाई कि फलां काम करोगे तो मैं पेमेंट करूंगा। इसका मतलब ये क्या है? Unconditional right, unconditional right to receive cash, ठीक है। तो स्टैंडर्ड ने कहा ये जो unconditional right to receive cash होता है ना, मेरे, मेरी किताबों में उसका नाम क्या है? रिसीवेबल। हमारी किताबों में भी आज तक वही नाम था, यहां तक कोई नई बात नहीं है, परेशान क्यों हो रहे हो, यहां तक तो वो कॉन्सेप्ट है जो इंट्रो वाला था, ठीक है। अब आईएफआरएस पंद्रह की बात आने लगी है, इधर देखो, शॉपकीपर सोल्ड कंप्यूटर फॉर डेढ़ सौ, customer said I will ये ओनली यहां की बजाय ना यहां लिख लेते हैं ऐसे, I will only पे, बल्कि यूं बेहतर ही था वैसे, I will pay on 31 दिसंबर, वही सही था, only I will pay on 31 December only when you will deliver the printer. यकम मार्च को शॉपकीपर ने कंप्यूटर हवाले कर दिया, कस्टमर क्या कह रहा है, मैं पैसे तब दूंगा, वो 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 कंप्यूटर चार्जर और वो मोबाइल वाली एग्जांपल आ गई ना, प्रैक्टिकली चीजें आ रही हैं, मैं पैसे तब दूंगा जब तुम प्रिंटर। अब मसला क्या है, मसला ये है कि यकम मार्च को परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन कंप्यूटर वाली सेटिस्फाई हो गई है? नहीं हुई बेटा, कंप्यूटर वाली परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई नहीं हुई। एक मिनट, कंप्यूटर वाली स्मार्ट से तो मैं हूं, तुम्हें सारा नजर आना चाहिए मेरे आसपास से, ऐसे सारा कुछ, एक लाइन ही छुपी होनी थी बस। हाँ अब सुनो, शॉपकीपर सोल्ड कंप्यूटर, शॉपकीपर ने कंप्यूटर पकड़ाया सेलर को, आ, कस्टमर को। कस्टमर ने कहा कंप्यूटर पकड़ के, पैसे इसके तब दूंगा जब तुम प्रिंटर डिलीवर करोगे। अब मेरा सवाल प्रिंटर की तो बात ही नहीं कर रहा, मेरा सवाल क्या है, क्या कंप्यूटर वाली ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो गई? This was the question कि ऑब्लिगेशन कंप्यूटर की सेटिस्फाई क्यों हुई? Control is transferred. अभी कंफ्यूजन है तो फिर फिर देख लो, हो गई ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई? अगर कंप्यूटर वाली ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो गई है तो कंप्यूटर का तो रेवेन्यू रिकॉर्ड करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? नहीं, कंडीशन तो रिसीवेबल की है, समझिएगा आप, कंडीशन तो रिसीवेबल के साथ अटैच है ना, तो कंप्यूटर का रेवेन्यू तो रिकॉर्ड हो गया 150। हाँ, अब आएगी बात नई, क्या ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हुई, कंप्यूटर का रेवेन्यू रिकॉर्ड हो गया, लेकिन डेटर यानी रिसीवेबल डेबिट करेंगे तो यूजर को धोखा लग जाएगा। ये कंडीशनल राइट है, अनकंडीशनल राइट नहीं है। तो जब तक कंडीशन मीट ना हो जाए, आईएफआरएस 15 ने कहा रिसीवेबल तो रिकॉर्ड कर लो, लेकिन इसका नाम हुआ करेगा कॉन्ट्रैक्ट एसेट। ठीक है, है ये भी रिसीवेबल ही, बात समझना, अभी पूरी बात समझ आएगी इंशाल्लाह। ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट एसेट है तो ये भी राइट टू रिसीव है, तो ये भी राइट टू रिसीव, लेकिन कौन सा? कंडीशनल। पूरी बात खत्म होने देना, कंडीशनल राइट टू रिसीव। अगर conditional right to receive cash है तो जब तक कंडीशन मीट ना करो उसका नाम रखो कॉन्ट्रैक्ट एसेट।
ठीक है, अब मैं एंट्री तोड़ के करता हूं, इकट्ठी भी हो सकती है वैसे। यकम जून आया, यकम जून को शॉपकीपर सोल्ड द प्रिंटर, दे दिया प्रिंटर उसको। कस्टमर विल पे ऑन इकतीस दिसंबर ही करेगा, इकतीस दिसंबर को ही पे, लेकिन, लेकिन कंप्यूटर वाला जो पेमेंट का राइट जो कंडीशनल था अपॉन डिलीवरी ऑफ प्रिंटर, वो कंडीशन पूरी हो गई। इधर देखो, हम कहेंगे लो जी आ, कंडीशन पूरी हो गई, कॉन्ट्रैक्ट एसेट को खत्म कर दो। और आज चूंकि ये भी अनकंडीशनल हो गया है तो आज एंट्री कर लो डेटर यानी रिसीवेबल डेबिट। ठीक है, यानी आपने क्या किया, आपने नहीं बेटा प्रिंटर को अलग करता हूं मैं, प्रिंटर की तो बात नहीं, प्रिंटर का रेवेन्यू अलग रिकॉर्ड करते हैं। प्रिंटर का रेवेन्यू क्या होगा, रिसीवेबल डेबिट और रेवेन्यू ऑफ प्रिंटर, मैंने अलग कर दी है एंट्रीज बस। बनती, बनती क्या है, कंबाइन हो सकती है, अलग भी हो सकती है। बनती क्या, रिसीवेबल अगर मैंने यहां पे सत्तर और एक सौ पचास अलग अलग कर दिया तो क्या गुनाह मिलेगा? कोई गुनाह नहीं मिलेगा। दो एंट्रीज अलग कर दी, आप कंबाइन कर लें, आप कंबाइन करेंगे तो रिसीवेबल डेबिट, वो समझ जरा अच्छी तरह नहीं आता, मैंने अलग से इसलिए किया पहली बार। आप कर लें इसको दो सौ कितना, दो सौ बीस से receivable debit, contract asset credit, और कर लें। बनती ही नहीं, दोनों बनती हैं। ठीक है, ये मत कहो वो नहीं बनती। ठीक है, ये क्या किया हमने, इधर देखो रिक्लासीफाई कर लिया। ये क्या किया हमने, रिक्लासीफाई कर लिया कॉन्ट्रैक्ट एसेट को टू रिसीवेबल, रिक्लासीफाई किया। बात समझो अब, डिलीवरी ऑफ कंप्यूटर हो गया, पीओ सेटिस्फाई हो गई कंप्यूटर वाली, रेवेन्यू रिकॉर्ड करना पड़ा, लेकिन, लेकिन रिसीवेबल के साथ कंडीशन अटैच थी, कॉन्ट्रैक्ट एसेट का नाम दे दिया। ठीक हो गया। ये वही यकम जून आया, प्रिंटर डिलीवर करते ही कंडीशन मीट हो गई, ही कॉन्ट्रैक्ट एसेट को खत्म करो और अनकंडीशनल राइट अप बन गया है, रिकॉर्ड कर लो। बाकी प्रिंटर तो था ही अनकंडीशनल उस दिन, उसके साथ तो कोई कंडीशन अटैच ही नहीं थी, तो कहानी खत्म हो गई। ये साइंस क्या है इसके पीछे समझो। मिसाल के तौर पे फॉर एग्जाम्पल ईयर एंड इकतीस मार्च अगर हो जाए, इस शॉपकीपर का ईयर एंड इकतीस मार्च हो, तो इसकी बैलेंस शीट में करंट एसेट्स में, इसकी बैलेंस शीट में करंट एसेट्स में डेटर्स के नीचे एक नया कॉन्ट्रैक्ट, एक नया करंट एसेट आ रहा होगा जिसका नाम होगा कॉन्ट्रैक्ट एसेट। यूजर देखते ही कहेगा अच्छा ये वो रिसीवेबल है जिसके साथ कोई कंडीशन अटैच्ड है। ठीक है, बात समझो ना। यहां अगर ईयर एंड हो जाए तो करंट एसेट ही है, रिसीवेबल ही है, लेकिन डेटर के नाम से नहीं आएगा, रिसीवेबल के नाम से नहीं आएगा, उसके नीचे अलग लाइन आइटम पड़ेगा कॉन्ट्रैक्ट एसेट, जिसको देखते ही यूजर कहेगा ये वो रिसीवेबल है जिसके साथ कोई कंडीशन अटैच्ड है। बात समझ आई? और अगर ईयर एंड मिसाल के तौर पे 30 जून हो तो फिर बैलेंस शीट के अंदर कोई कॉन्ट्रैक्ट एसेट नजर नहीं आएगा, रिसीवेबल ही नजर आएगा, 150 भी और 70 भी, यानी 220 रुपए का। ये बात समझ आ गई है? ठीक है। अ, पहले नोट बाद में करना, पहले इसको पढ़ लेते हैं कि नोट करना चाहोगे पहले नोट कर लो, कर लो, कर लो, नोट कर लो, ये एग्जाम्पल नोट कर लो, फिर किताब वाली एग्जाम्पल्स पढ़ लेते हैं, वो, वो मिलती जुलती एग्जाम्पल होगी थोड़ी और तरह से, देख लें, कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें।
स्पेयर पार्ट्स रखवा वो दो से चार साल की है। अगर वो उसके बस कोई फीस नहीं तो क्या उसको हम रेवेन्यू में रिकॉर्ड करेंगे, मतलब उसकी सेल नहीं या कॉन्ट्रैक्ट
नहीं देखो, वो तो उसका उसने सेल करके रख लिया है, अब अगर वो कोई और किराया लेगा तो वो भी उसका रेवेन्यू बनेगा, इसका एक्सपेंस बनेगा।
क्योंकि अभी दो से चार साल ही ज़्यादा मतलब टाइम पीरियड है सर,
और ये देखना है कि उसकी अगर मेन कोर एक्टिविटी ये नहीं है तो अदर इनकम में ले जाना पड़ेगा। कभी कभी करते हैं ऐसा काम तो फिर वो हमारी नॉर्मल कोर एक्टिविटी नहीं है, फिर अदर इनकम में ले जाएंगे। है तो इनकम, इसका सेलिंग एक्सपेंस होगा या कॉस्ट ऑफ सेल में जा सकता है। अगर रॉ मटेरियल है इसका तो वेयर हाउस को जैसे किराया देते हैं वैसे ही वो किराया इसको दे रहे होंगे। जल्दी नोट करें, आपके पास 3 मिनट है ये सब नोट करने के। वो परली साइड नोट करनी, ये तो वैसे ही थी, बस एग्जाम्पल्स थी तो हो गई थी। वो परे प्रेजेंटेशन वाली बात नहीं समझ आई? नहीं समझ आई? क्या नहीं समझ आई? ये सारा समझ नहीं आया तो निकल जाओ क्लास से। ये तो सवाल का तरीका ही नहीं है करने का। जब सारा समझ नहीं आया तो कहीं पे भी रोक के पूछना चाहिए था ना, अब तो गाड़ी निकल गई।
क्योंकि रिसीवेबल मतलब होता है unconditional right to receive. Revenue तो रिकॉर्ड होना है, पीओ सेटिस्फाई हो गई, पर रिसीवेबल की नस्ल थोड़ी सी चेंज है अभी। अभी रिसीवेबल तब कंडीशन है रिसीवेबल, पर एक छोटी सी कंडीशन अटैच है। जब तक वो कंडीशन मीट ना करो तुम कॉन्ट्रैक्ट एसेट के नाम से इस रिसीवेबल को रिकॉर्ड करो। जब वो कंडीशन मीट कर जाओ रिक्लासीफाई कर लो, अब कंडीशन मीट होगी, खत्म। एग्जाम्पल दी इसीलिए इकतीस मार्च ईयर एंड की। अगर इकतीस मार्च ईयर एंड होगा तो आपकी किताबों के अंदर डेढ़ सौ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट एसेट नजर आएगा, रिसीवेबल नहीं होगा। इसका मतलब क्या, इकतीस मार्च को ये डेढ़ सौ रिसीवेबल तो है, लेकिन इसके साथ एक कंडीशन अटैच है जो इकतीस मार्च तक पूरी नहीं हुई, वो जाके पूरी हुई है कब? यकम जून को। तो यकम जून के बाद जो भी बैलेंस शीट बनेगी उसमें कॉन्ट्रैक्ट एसेट नहीं होगा, उसमें रिसीवेबल पड़ा होगा। और जी, और कोई, और कोई बच्चा क्वेश्चन ये कुछ नहीं समझ आया वाला कौन है? जरा दोबारा जरा दिखाना, जरा ज़ियारत कराना, जरा ज़ियारत कराना इसके साथ वाले की जरा ज़ियारत कराना मुझे। हाँ, कैसे समझाऊं तुम्हें फिर? पर्सनली क्लास के बाद में मिलो फिर, हैं, समझा देता हूँ फिर। वो तुम्हें तो मैंने कहा था खड़े हो गए तुम, खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ तुम। हाँ चार थे किधर वो तो खड़े हो जाओ बेटा, चलो पीछे चले जाओ मेरे चांद, चलो शाबाश राफे, चल पुत्र पीछे। वैसे आज बोले नहीं तुम, है ना, पीछे जाओ, कल से ये आदत होगी तो बैठे रहना। चलो चलो चलो। एक ने तो क्लास के स्टार्ट में नहीं, वो तो ये से तो पूछा था मुझसे क्लास के स्टार्ट में, है ना। चलो इसकी माजरत सबके ऊपर है। तुम खड़े नहीं हुए अभी तक, तुम दोनों जाओ, तारिक तुम बैठ जाओ, जाओ पीछे, मेरी मर्जी, क्यों क्या मतलब, चलो जाओ, चलो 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 पीछे चलो। क्या क्या क्या, जाओ, नहीं समझ आ रही तुम्हें, खड़े हो जाओ, जगह बनाऊंगा, ऐसी जगह बनाऊंगा, बेहतरीन फ्रंट सीट पीछे वाली।
ये तो सर तजाद है।
चलो चलो, आप लोग नोट करेंगे, चलो मैं मेरी जगह झगड़ा मेरा चल रहा है, चलो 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 चलो, शाबाश, रास्ता दो इसको, ये डॉन बनने की कोशिश कर रहा है।
खुला है।
डॉन एक ही होता है, तुम्हें समझाया नहीं कई दफा। इधर हो जाओ, इधर हो जाओ भाई साहब, इधर हो। नहीं है जगह, नहीं है जगह, बाहर चले जाओ क्लास। चलो दोनों वापस आओ अब।
वो उस भाई साहब ने माजरत कर ली थी, इस वजह से तुम लोगों को माफ करना था। दो मिनट के लिए उठ जाते तो उसी वक्त बैठ जाते, ऐसी जिद बढ़ ली। हो गया नोट? अच्छा जी, अब जो रह गया वो फिर नोट कर लीजिएगा। Learning outcome eight, presentation. This section explains how contracts are presented in the statement of financial position. In order to do this, in order to do this, it explains the double entries that might result from recognition of revenue. Double entries depend on circumstances. Receivable क्या होता है?
अनकंडीशनल।
तो पहले बेचारा माजरत कर चुके हैं, अब तुम उसे फिर मरवाओगे। Receivable, an unconditional right to consideration is presented as a receivable. Unconditional right हो तो the accounting treatment if goods are transferred for cash or for an unconditional promise is straightforward. Okay, <laughs> कहना ये चाह रहा है कि इंट्रो में ये काम किया हुआ है, एग्जाम्पल पढ़ के देखते हैं। X Limited enters into a contract to transfer product A and product B. ये A और B को अंडरलाइन करके ना कंप्यूटर प्रिंटर लिख लो ताकि वो A B C X Y Z समझ ही नहीं आता, फिर कंप्यूटर और प्रिंटर कर लो, ठीक है। Product A computer, product B printer. Ji, X Limited enters into a contract to transfer computer and printer. अब नोट करना रोक दें, यहीं लिखा हुआ है, कहीं नहीं जा रहा। Computer is to be delivered on अट्ठाईस फरवरी, is to be delivered on, मतलब अट्ठाईस फरवरी को कंप्यूटर का कंट्रोल ट्रांसफर हो जाएगा। क्या ख्याल है, डिलीवरी होगी, पोजेशन गया, कंट्रोल ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है। तो computer is to be delivered on अट्ठाईस फरवरी, printer is to be delivered on इकतीस मार्च।
आगे कहता है द यानी कि 31 मार्च पे प्रिंटर का भी कंट्रोल ट्रांसफर हो जाना है, ठीक है ना। आगे कहता है the promises to transfer computer and printer are identified as separate performance obligations. Rupees 400 is allocated to computer and rupees 600 to printer, probably on the basis of market price. उसने करके दे दी एलोकेशन, अच्छी बात है, ठीक है। अब ये कंप्यूटर के पैसे कम क्यों, प्रिंटर के ज्यादा क्यों, अब ये सोचने की जरूरत नहीं है, बस ठीक है। हो सकता है डेस्कटॉप पेंटियम 1 खरीदा हो, हमें चाहिए प्रिंटर हो दरअसल, और प्रिंटर हमने अच्छे वाला खरीद लिया हो, बस ठीक है। X Limited recognizes revenue and recognizes its unconditional right to the consideration when control of each product transfers to Y. ये तो हमें वैसे ही पता है, ठीक है। अब following entries would be required. 28 फरवरी को क्या हो रहा है? रिसीवेबल डेबिट, रेवेन्यू के आगे लिख लो कंप्यूटर, रेवेन्यू कंप्यूटर क्रेडिट। और 31 मार्च को रिसीवेबल डेबिट और रेवेन्यू प्रिंटर क्रेडिट। तो ये रिसीवेबल क्या होता है जी? अनकंडीशनल राइट टू रिसीव। पूरी एग्जांपल में कहीं पे नहीं नजर आया कोई कंडीशन अटैच है, तो जैसे बचपन से आज तक पढ़ते आ रहे हैं वो डेटर का ही नाम है receivable, unconditional right to receive cash. ठीक हो गया, डन। अब आगे आते हैं, अगली दो लाइनें लिखी हुई हैं इन अदर केसेस, इस तीन दो लाइनों को काट दें। काट दे का मतलब ये होता है कि वो पढ़ाऊंगा नहीं, और जो पेंडिंग है वो पेंडिंग है, वो पढ़ानी है, ठीक है ना। तो ये दो लाइंस काट दें, कोई जरूरत नहीं इनको पढ़ने की। आगे क्या है जी? Contract assets. A supplier might transfer goods or services to a customer before customer pay consideration or before payment is due. <laughs> ये बात कहना क्या चाह रहा है कि जी कभी-कभी ऐसा भी होता है कि पैसे ना भी आए तो सेलर चीजें बेच देता है। ये तो हमें वैसे ही पता है, ठीक है। ये ऐसी फजूल सी लाइन थी, असल लाइन ये पड़ी है, ये डेफिनेशन शुरू हो रही है एक अ कॉन्ट्रैक्ट एसेट, यहां से डेफिनेशन शुरू हो रही है कॉन्ट्रैक्ट एसेट की। इंपॉर्टेंट है ये बात, ये लाइन लिख लो डेफिनेशन यहाँ पे ना स्टार्ट में। A contract asset is a supplier's right to consideration, consideration cash money, ठीक है। A contract asset is a supplier's right to consideration in exchange for goods or services that it has transferred to customer. Goods services क्या कर दी हैं? ट्रांसफर कर दी हैं टू कस्टमर, यानी कि पीओ सेटिस्फाई कर दी है। But right to receive money is conditional upon something, लेकिन जो राइट टू रिसीव है वो कंडीशनल है। फिर कहता है a contract asset is reclassified as a receivable when the supplier's right to consideration becomes unconditional. वो सामने देख लें, हमने ये काम कर लिया था, लेकिन वो तो हमारी एग्जाम्पल हो गई ना। अब ये एग्जाम्पल बुक वाली भी पढ़ लेते हैं। क्या कहते हैं जी, एग्जाम्पल वही है, बस एक लाइन एंड पे जाके ऐड हो जाएगी, कंडीशनल की बात कर देगा। Uh, X Limited enters into a contract to transfer computer and printer to Y Limited in exchange of 1000.
Computer is to be delivered on 28 फरवरी, मतलब control will be transferred on 28 February. Printer will be delivered on 31 March, मतलब control of printer will transfer to, will transfer on 31 March, यानी इनका रेवेन्यू 28 और 28 फरवरी 31 मार्च को रिकॉर्ड होना है। रेवेन्यू के ऊपर कोई बहस नहीं है। पीओ सेटिस्फाइड, कंट्रोल ट्रांसफर, तो रिकॉर्ड द रेवेन्यू। पैसे आ गए कैश डेबिट, नहीं आए रिसीवेबल डेबिट, कंडीशनल है कॉन्ट्रैक्ट एसेट। ठीक है, आज बात पूरी हुई हमारी। अच्छा जी, वो कहता है the promise to transfer computer and printer identified, वही वाली बातें लिखी हुई हैं, 400 600। Revenue recorded when control of each goods, हमें पहले ही पता है जी रेवेन्यू रिकॉर्ड उस दिन होता है जिस दिन रेवेन्यू, जिस दिन कंट्रोल ट्रांसफर हो जाता है। हाँ, ये नई लाइन आई पिछले सवाल से, बाकी सारा सवाल सेम था। Payment for the delivery of computer is conditional on the delivery of, that is the consideration of हजार is due only after X Limited has transferred both A and both computer and printer to Y. This means that X Limited has conditional right to receive money for computer. Following entries would be required. 28 फरवरी को क्या करेंगे? कॉन्ट्रैक्ट एसेट डेबिट रेवेन्यू, आगे लिख लें रेवेन्यू कंप्यूटर क्रेडिट। ठीक हो गया ना? 28 फरवरी को कॉन्ट्रैक्ट एसेट 400 से डेबिट किया और रेवेन्यू ऑफ कंप्यूटर क्रेडिट कर लिया। और 31 मार्च को क्या किया? ये अलग-अलग एंट्रीज मैंने की हुई हैं, अलग लिखेंगे तो ज्यादा बेटर समझ आएगी। 31 मार्च को जाके अब रिक्लासीफाई करना है। 31 मार्च को जब प्रिंटर डिलीवर हो गया तो अब कॉन्ट्रैक्ट एसेट कंडीशनल था, अनकंडीशनल बन गया, कंडीशनल था अनकंडीशनल बन गया। तो हमने क्या करना है, 400 से कॉन्ट्रैक्ट एसेट को क्रेडिट करना है और रिसीवेबल को 400 से डेबिट कर लिया। और उस दिन प्रिंटर तो आया ही है, उसके साथ कोई कंडीशन अटैच नहीं है, तो 600 से रिसीवेबल डेबिट और रेवेन्यू फ्रॉम प्रिंटर क्रेडिट। तो एंट्री उसने इकट्ठी की हुई है, इकट्ठी नहीं बनती, बनती बन सकती है, बनती नहीं, ठीक है। अच्छा जी, कर सकते हैं, यहाँ पे उसने कमाई नहीं किया हुआ, ठीक है। आप अलग करना चाहें एंट्री तो कर लें, ठीक हो गया जी। अच्छा जी, उसके बाद अगली बात है कॉन्ट्रैक्ट लायबिलिटी की। अच्छा, कॉन्ट्रैक्ट लायबिलिटी के बारे में जो अंग्रेजी लिखी हुई है, मुझे जरूरत महसूस हुई तो मैं मंडे को पढ़ाऊंगा, आप जरूरत महसूस हुई तो वो भी ठीक है। फिलहाल आप इसके आगे लिखें advance to customer, advance to customer. Contract liability क्या है? एडवांस टू कस्टमर, यानी लायबिलिटी जो हम कहा करते थे बचपन में, Advance, oh sorry, advance from customer. Cash flow वाला सवाल याद है? कैश वाला सवाल के अंदर, रिसेंट अटेम्प्ट वाले के अंदर लाइबिलिटीज में एक कॉन्ट्रैक्ट लाइबिलिटी नजर आई थी और मैंने कहा था ये एडवांस फ्रॉम कस्टमर ही है। यानी जब हमने चीजें डिलीवर करने से पहले पैसे ले लिए कस्टमर से, तो हमने एंट्री पास की थी कैश या bank debit advance from customer, ये एक लाइबिलिटी है, क्रेडिट। और जब चीजें डिलीवर कर देते हैं तो एंट्री पास किया करते हैं advance from customer debit sales credit. तो बिल्कुल वही एडवांस फ्रॉम कस्टमर जो है उसका नाम इस स्टैंडर्ड ने नया रख दिया कॉन्ट्रैक्ट लायबिलिटी। तो इसके थ्योरी को पढ़ने की कोशिश ना कीजिएगा, जरूरत महसूस करूंगा तो कल, नहीं तो फिर जिस दिन भी जरूरत महसूस करूंगा पढ़ा दूंगा। फिलहाल आपने सिर्फ इतनी सी बात ज़हन में रखनी है कि contract liability means advance from customer, that's it. आपको बस इतना पता होना काफी है, ठीक है। ओके जी, अब वापस आए, वापस आए जरा शुरू में अपने नोट्स के। अ, उमर वाली एग्जाम्पल आपको याद होगी, उमर मोबिलिंक एग्जाम्पल याद है? चलो जी, याद है तो फिर आपने आज मुझे इसकी जर्नल एंट्रीज करके देनी है। सुन लें, pass journal entries for the year ended, for the year ended 31 जुलाई था आई थिंक, 2014 था आई थिंक, ठीक है, यही ईयर एंड था ना। Pass journal entries for the year end 31 July 14 in the books of Mobilink, ठीक है। आ, कौन सी एग्जाम्पल थी? एग्जाम्पल, एग्जाम्पल की हेडिंग क्या है? Handset example, page number 829। लें जी, page number 829, handset example में एक नई रिक्वायरमेंट हमने ऐड कर दी, पास जर्नल एंट्रीज। अ, 7 महीने की एंट्रीज करनी है, पहली 2-3 मैं करवाऊंगा अभी आपको और फिर छुट्टी दे दूंगा, लेकिन पहले 3 से 4 मिनट आप गलत सलत जैसी भी एंट्री है वो कर दें, कहीं सोल्यूशन देखने या कहीं और से आसपास से पूछने की जरूरत नहीं है। कोशिश करें खुद से, सिचुएशन एक सामने आ गई, बस अब कुछ गलत सलत सही एंट्री कर लें। वो गलत एंट्री तीन चार लाइनें हैं, काट देंगे, मैं एंट्रीज करवाऊंगा, सही वाली लिख लेंगे। शुरू होगी कहानी यकम जनवरी 2014 से, तो पहली एंट्री यकम जनवरी 14 को करेंगे एंड सो ऑन, फिर देखें किस किस दिन होगी। हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, साथ वाले को मत बताओ, बस खुद ही गलत सलत एंट्रीज कर लो। 3 मिनट बाद बात करते हैं इस पे।
अगर वो हिम्मत हार के बैठे हुए तो जी सब बच्चे कोई ना कोई एंट्री पास जरूर करें, जैसी भी है। बस आखिरी मिनट है। हाँ तीन मिनट कहे थे, चलो मैं तब तक झूले ले लेता हूँ, झूले ले लेता हूँ। ट्रांजैक्शन की सेंस जिसको समझ ना आई वो एंट्रीज गलत करेगा, जिसको सेंस समझ आ गई वो एंट्री सही कर लेगा। मेरे ख्याल में एंट्रीज के हिसाब से ये सबसे मुश्किल सवाल है गालिबन, तो हम पहला ही कर रहे हैं, ठीक है। बाकी इंशाल्लाह आसान आसान हुआ करेंगे, आप देखेंगे खुद पास पेपर्स में, प्रैक्टिस क्वेश्चन में, एग्जाम्पल्स में, इंशाल्लाह जो हम करेंगे बहुत सारी प्रैक्टिस एंट्रीज हो जाया करेंगे आसानी से। ये बहुत टफ है, तो मैंने इसीलिए सबसे पहले आपको टफ क्वेश्चन ही दिया है। इतना है कोई नहीं, अभी बात करूंगा, ऐसे ही डरा रहा हूं। बस करें जी, जो बस आपने जो तीर मारने थे वो मार लिए। सुने सुने सुने, पहली ही एंट्री सिर्फ मैंने समझानी है, एक महीने की और एंट्री कर दूंगा एहतियातन, सब एंट्रीज फिर उस जैसी ही होनी है। अब सुनिएगा, क्वेश्चन आपके सामने है, पढ़ा हुआ क्वेश्चन है, इसीलिए इसकी एंट्रीज का कहा कि ये, अ, अच्छे तरीके से डिस्कस हुआ हुआ सवाल है। सारा सवाल का मैप आपके सामने मौजूद है। यकम जनवरी को मोबाइल वाली ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो गई थी। हमने कहा था यकम जनवरी को मोबाइल का रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लेंगे, ये बात डिसाइड हुई थी, तो उस वक्त डिसाइड करके आज मुकरेंगे नहीं इससे, ठीक है। आज आपको नजर आ रहा है अब पैसे आए नहीं आए, क्या हुआ, कहानी क्या है, तो चलो छोड़ो रिकॉर्ड नहीं करते। नहीं भाई नहीं, उसूल पड़ा था कि पीओ इज सेटिस्फाइड तो रिकॉर्ड द रेवेन्यू, और PO is satisfied when control is transferred, और कंट्रोल तो ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है। तो यकम जनवरी को, अ, रेवेन्यू, रेवेन्यू लिखा, पता नहीं क्या मैंने लिखना, रेवेन्यू ही चाह रहा था, रेवेन्यू ऑफ मोबाइल क्रेडिट चार सौ बासठ से। अब यहां पर समझने की जरूरत थी इस, इस ट्रांजैक्शन के थीम को। मुझे एक बात बताएं, उमर को क्या कहा था मोबिलिंक ने? हम्म, हाँ सर्विसेज मिलेंगी ना, मोबाइल मिलेगा आपको फ्री, मोबाइल आपको हम देंगे फ्री। अब हम मोब-, मोबिलिंक की किताबों में खड़े हैं ना, एंट्रीज कर रहे हैं, मोबाइल उसको दे दिया फ्री।
एक महीना दो महीना सर्विसेज दी, उसके बाद मोबिलिंक ने कहा हमने नहीं देनी सर्विसेज, हमारा मोबाइल वापस करो, तो उमर वापस करेगा? वो क्या कहेगा, मेरा आपका तो ये मुआहदा ही नहीं हुआ था कि आपने सर्विसेज देनी है, बारह महीने बाद ये मोबाइल मेरा होगा, आपने तो कहा था ये मोबाइल मुफ्त है, वो तो हमने देखा था कि मुफ्त नहीं है, चार सौ बासठ इसमें मोबाइल के पैसे भी हैं, ठीक है, और एक सौ पता नहीं कितने पर मंथ सर्विसेज के पैसे थे, एक सौ बासठ, एक सौ तिरसठ रुपए पर मंथ जो है वो, अ, सर्विसेज के भी हैं, ये तो हमने देखा था। बात समझ रहे हो? ठीक है, तो इसका मतलब अगर आज ही ये सर्विसेज देना बंद कर दें तो ये रेवेन्यू जो रिकॉर्ड किया है इसके अगेंस्ट जो रिसीवेबल है वो रिसीव नहीं हो सकता। ये रिसीव होगा कैसे? ये छुपा हुआ था हर बिल के अंदर। हम अगर मो-, मोबाइल के पैसे, हम बीइंग मोबिलिंक, अगर मोबाइल के पैसे, अब ये क्लियरली लिखा नहीं हुआ था कॉन्ट्रैक्ट एसेट, लेकिन मैं ये कह रहा हूं ये सबसे मुश्किल सिनेरियो है जो आपके सामने पहले दिन रख दिया मैंने। छुपा हुआ है revenue of mobile in every bill. उसे कह रहे हैं दो सौ का बिल सर्विसेज का है, मोबाइल तुम्हें फ्री है, जबकि एक सौ बासठ तिरसठ रुपए, एक सौ बासठ रुपए लेट से ये सर्विसेज का है और अड़तीस रुपए उसके अंदर हमने मोबाइल का। इसका मतलब हम एक महीना सर्विस देंगे तो एक महीने का बिल डालने की हमारे पास हम, हमें हक मिल जाएगा, और जब एक महीने का बिल डालेंगे उमर को तो अट्ठतीस बीच में से मोबाइल के पैसे रिकवर होंगे। इसका मतलब अगर मोबाइल के पैसे रिकवर करने हैं तो हर महीने अगले बारह महीने सर्विसेज देनी पड़ेंगी कि हर महीने सर्विस के अगेंस्ट दो सौ का बिल जाएगा और हर महीने उस दो सौ के बिल में से अड़तीस रुपए मोबाइल का आएगा, एक सौ बासठ तिरसठ रुपए जो है वो सर्विसेज का आएगा। बात समझे हो? इसका मतलब ये था कि यकम जनवरी को ये कॉन्ट्रैक्ट एसेट था चार सौ बासठ। अब, अब तवज्जो सबकी, इकतीस जनवरी को उन्होंने ये नहीं कहा पैसे आ रहे हैं, उन्होंने कहा बिल्ड, बिल्ड पैसे मैं खुद चार पांच दिन के बाद पैसे भी मंगवा लेता हूं उनसे, ठीक है, उमर साहब से। फिलहाल आप ये देखें, इकतीस जनवरी को बिल फेंकेंगे उमर के घर, ठीक है, उस बिल में रेवेन्यू सर्विसेज का कितना होगा? वन सिक्सटी टू।
ठीक है, लेकिन बिल के ऊपर क्या लिखा होगा और इसके साथ कोई कंडीशन अटैच है? नहीं, सर्विसेज देने वाली कंडीशन ही अटैच थी ना, वो सर्विस तो दे ली। तो एक महीने बाद बिल आया उमर के घर 200 का। हमने कहा चलो जी शुक्र है कुछ ना इसमें से कंडीशन समझो मीट हो गई है, 38 का रेवेन्यू अब रिकवर हो गया। तो जब ये 200 का बिल पे करेगा उमर, पे करने की डेट नहीं लिखी हुई, ये मैं अपनी तरफ से अज्यूम कर रहा हूं। अज्यूम करते हैं हर 5 तारीख को उमर ने पैसे देने हैं। अब पैसे देते हुए तो सिंपल सी एंट्री है, 5 फरवरी 14 पर उमर कैश पे करेगा तो कैश डेबिट रिसीवेबल क्रेडिट। ये गिवन नहीं था सवाल के अंदर, ये मैंने अपने से ऐड किया है बीच में एक, ठीक है ना, क्योंकि उसने लिखा होता Umar is billed on the last day of each month, तो मैंने last day of each month पे बिल तो भेज दिया, पेमेंट की बात चूंकि उसने एंट्रीज कहीं नहीं थी, वो मैंने खुद से ऐसे ही ऐड कर दिया कि आपके जहन में आया कि जी पेमेंट हो, पे पेमेंट होगी तो ये एंट्री होगी, उसी दिन अज्यूम कर लो। वो अज्यूम मैं क्यों नहीं कर रहा, उसने बिल्ड लिखा था और ज्यादा बेटर समझ रिसीवेबल से आती है बात, तो यूं अलग अलग भी कर सकते थे आप। आप कहते रिसीवेबल डेबिट 38, कॉन्ट्रैक्ट एसेट क्रेडिट 38, मोबाइल का एडजस्ट हो गया, बाकी रिसीवेबल डेबिट एक सौ बासठ और रेवेन्यू क्रेडिट एक सौ बासठ, अलग अलग एंट्री, लेकिन हमने इकट्ठी कर दी अब, ठीक है, बात समझ रहे हो। ऐसे ही एक बिल और पड़ेगा 28 फरवरी को, 28 फरवरी 14 जी, बिल कितना भेजोगे? 200 का बिल आएगा उमर के घर। हाँ, उमर ने तो 200 ही पे करना है, लेकिन मोबिलिंक को पता है सर्विसेज दे ली हैं एक महीना और, तो वो ओवर टाइम, ओवर टाइम हर महीने एक सौ बासठ, ठीक है। तो बाकी 200 में अगर एक सौ बासठ सर्विसेज हैं तो बाकी फिर किस चीज का ले रहे हो? मोबाइल के पैसे आहिस्ता आहिस्ता रिकवर कर रहे हो, तो कॉन्ट्रैक्ट एसेट बैलेंसिंग कितना? 38, ठीक हो गया। और इस तरह से करते करते 12 महीने के अंदर ये सारा चार सौ बासठ भी खत्म हो जाएगा और सर्विस का तो वैसे ही हर महीने के बाद बाद रिसीट हो रही है। ऐसे ही मिसाल के तौर पे इसके पेमेंट आती रहेगी ना, चौदह मार्च, पांच मार्च चौदह, cash debit receivable credit दो सौ एंड सो ऑन। तो ये आप एंड तक करके देखिएगा, हाँ फर्क आएगा थोड़ा सा, वो फर्क आएगा छः सात आठ रुपए का, वो वजह है राउंडिंग ऑफ की, जो आपने राउंड एलोकेशन करते हुए राउंडिंग कर दी थी ना, याद है एलोकेशन करते हुए यहाँ राउंडिंग, वो राउंडिंग ना करें, जो एग्जैक्ट फिगर है वो लिखें, एग्जैक्ट फिगर से एंट्रीज करें, एंड पे जाके ये चार सौ बासठ एग्जैक्टली नील हो जाएगा। और रेवेन्यू का तो वैसे ही, जो सर्विस का रेवेन्यू तो वैसे ही मंथ बाय मंथ आ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन होमवर्क वाले देख लें, बस आज की क्लास खत्म हुई।
क्वेश्चन सुन लें ताकि किसी को समझ ना आ रही हो तो टिक कर लेंगे ना आप। प्रैक्टिस क्वेश्चंस ओपन करें ना जरा, मैं टिक करवा देता हूं। ये कंप्लीट करना है आपने ये इकतीस जुलाई तक। तो क्या मैं तो कहता हूं ऐसे ही मेरी ख्वाहिश है कि सही वाली फिगर निकाल लेना, जो राउंडिंग की थी ना उसको खत्म करके पॉइंट्स में एग्जैक्ट फिगर लेके बारह महीने की एंट्रीज करके देख लेना, सारी बात समझ आ जाएगी। ठीक है, एंट्री सेम है, बीच में चाहे कैश वाली एंट्री ना करना। होमवर्क है जी, practice set one Ayub, practice set two Dawood, practice set four नाम कोई नहीं था, एन एनडीटी मेरे ख्याल में, प्रैक्टिस सेट एट सी लिमिटेड। ये चार प्रैक्टिस क्वेश्चंस हो गए। पास पेपर पे आए, past paper one A L, past paper three E C L, past paper five G T. कुछ क्वेश्चंस प्रॉब्लम करेंगे, शायद ज्यादा भी करें प्रॉब्लम, लेकिन ईमानदारी से एक बार पूरा सोल्यूशन करके फिर सोल्यूशन को देखना। बाकी इंशाअल्लाह बातें करेंगे, जिंदगी रही तो मंडे को। अल्लाह।